Assalamu alaikum, कुछी बखिये अगे तो स्याल सब याए हुए है लेकिन स्याल लेक ही नहीं आये खाली स्याल आगे बगहर स्याल के कैसी करनी लग रही आपको यहां की उससे रखोगा बहुत लेकिन वो याद आती हो गी बार फिर महाँ वापड़ भी है इसके लावा यहां नहीं है न वापड़ा यहां नहीं है न वापड़ा जया राम्रा तो चूर करें फिर यह तो करेंखे ठल किया हो गता राम्रा आओज बिल्लह मिन श्यत्वान र्रजीम बिस्म ल्लह र्रह्मान र्रहीम वल्यालमन ल्लाह ल्जीना आमनू वल्यालमन ल्मुना फिर वकाल ल्दीन कफरू ल्दीनामन उत्तबगी सबीलना वल्नावमिल खतायाकों वा माहुं थामिलीन रुमिलतु सब्सक्रार्णारुम् साल्नोन। वल्कद अर्सलना नूहन लाकोमिही वल्लबस फीहिम अल्फसनति इल्ला खम्तीन आमा आख़दहुम उत्वफान वहुम जालिमून वांजैना हुआ अस्वाब सफीरते वजालना आयत लिलालमीन वाइबरहीम इस्वाल लिकोम इबद ल्लाह वात्तकू लालिकूम खैर लिकूम इनकुंतुम तालबून इन्न मा ताबदून मिन दूल्लाह ओत्वान वतखलुकून इफका इनल्वीन ताबदून मिन दूनि ल्लाह ला यम्लिकून लकुम रिजकाँ वाबदून वश्कुरूला इलेह तुजवून वें तुकजबू वकजब उमम मिन कबलिकूम वमा अलर्रसूल इल्लाग अल्मुबीन अब लम यरौ कैफ युब्दू ल्लाह ल्खल्क तुम यॉईदू इन्न दालिक आलाह यसीर उल्सीरू फिल अर्द फंजुरू कैफ बदा ल्खल्क तुम ल्लाह युन्शू नशात अल्आकिरा इन्न ल्लाह अला कुल शें कदीर युब्दूमा युण्चाओ युण्फिड अधियाँ जाओ याःममा युण्चाओ वेलह तुकलबून वँदूमा अंटुम बमुजिदीन फिल्वर्द वलाद समा व्मालग मिन दूनि ल्लाह मिन वलीओ नसीरू ये यालमन्ना का जो नून सकीला तक्रार के साथ आ रहा है तहरे भी आ चुका है इसकी तश्रीम में कर चुका है ये लाजम है कि जिन को खुरत अला सच्चा मुमन समझता है उनके अमाल मस्तक्बिल में जरूर दिखा दें कि वो सच्चे मुमन से और जिन को अल्ला साला मुनाफिक परादे रहा है लाजमन उनके अमाल मस्तक्बिल में ये जाहर कर देंगे कि वो मुनाफिक ही थे वो लोग जो काफित हुए उन लोगों से कहते हैं जो एमान लाए हमारी राह की पहली करो हम तुम्हारे बोज भी उठा लेंगे ये बोज उठाने वाले पीर सिर्फ आज ही नहीं पहले जमानों में यह हुआ करते हैं जो लोगों के गुनाहों के बोज उठाने के दावे करते हाना के लाताजर वादर तुम्हेद लौखरा कोई जान भी किसी दूसरी जान का बोज नहीं उठा सकती हर शक्त अपने गुनाहों के जमदार है लेकिन अगर को शक्त किसी और को गलत रस्ते पर डाले तो उस गलत रस्ते पर डालने का बोज उसका दाजाती बोज होगा मगर दूसरों का बोज गोया उसकी तरफ मुन्तखल हुआ है ये मद्गून है जो इस आयत करीम में बियान हुए है कि वो ये दावा तो करेंगे कि हमारे साथ मिल जाओ हम तुमारे गुनाहों के जिमदार हो जाएंगे उनका जवाब खुद दे लेंगे वमाहुं बेहामिलीन मिन खतायाहुं वहर्गेज उनकी खतायाओं का जवाब नहीं जे सकते यह उनको उठा नहीं सकते उनका बोज उठा सकते निन शैन एक जर्रा बर्दी इन्नहुम लकावबून येकिनन वो जूट बोलते हैं लेकिन साथ ही फरमाया लेकिन वो उनका बोज उठाएंगे और अपने बोज भी साथ उठाए दोए होँगे एक तर्स इनकार है कि बोज नहीं उठा सकेंगे तब आप ऐसा बोज नहीं उठाएंगे जो उनके बोज हलका कर देए उनके बोजों की पदाश खुद वो लोग भुगतेंगे उनके बोज की ताईद करने के नतीजे में, उनके बोज डालने में, गोया इनोंने उनकी बोज उठाने में मदद की, यह गलत रास्ते पर डालने में मदद की, इसलिए इस गुनाह का बोज इनके उपर पड़ेगा, जितने वो गुनाह करेंगे, वो खुद उठाएंगे उसक बलकि दूसरी आयत करीमा पहले आयत की तश्रीफ फर्मा रही है वल्ला यामिलूना अफ्कालहूं वाफ्कालमा अफ्कालहूं अपने बोज्च तो उठाएंगे ही लिए जिनको बदराह किया होगा वो भी दरसली ही कब बोज्च है तस बदराह होने वाले अपनी तरस से जवाब दें होंगे और ये लोग बदराह करने के निज़िए में अलग जवाब दें होंगे इस लिहाज से उनके बोज्च प्छू उठाएंगे अम्मा कानु यफ्तरून यौमल खयाम और युस अलून ना यौमल खयामते और क्यामत के दिन वो पूछे जाएंगे कि वो जो इस्तरा किया करते थे भ्यूटी बाते जनाया करते थे वो जो मेरी नज़र में न कोई हिमार से तो पूछे वो यही मुद्गून है इसे आयत करीमा का मुद्गून है कि अपनी पीठ के उपर दूसरे के लादे फिरते हैं कोई गदों से पूछे तो सही कि उनने किया क्या है यही आयत करीमा है जिसको पिछले देरेक्टिवर में वो बात देन की की हमने नू को उसकी कौम की तरफ भेजा यानि यकिनन हमने नू को लगद के माम में इसरार है न मानों में वो पाया जाता है वो लगद अरसला नूहन हमने यकिनन नू को उसकी कौम की तरफ भेजा वो उन में रहा नौसो साल हजार साल इला खमसें सवाए पच्चास के यानि नौसो पच्चास साल वो अपनी कौम में रहा वो अखद हम उत तूफानों वो हम जालिमोन और तूफान ने उनको आ लिया जबके वो जालिमी थे इस आयत करीमा में कुछ इशकाल हैं जो तारीख का इलम ना रखने के दिज़े में पैदा होते हैं और उनका यहां जरूर दूर होना चाहिए उनको दूर होना चाहिए आखद हम उत तूफानों वो हम जालिमोन से यह मालूम होता है कि नौसो पचास साल के बाद तूफाना आ रहा है और नौसो पचास साल के बाद दूनिया मिट गई है यह तरीखी हकाइक के भी खिलाफ है और कुरान करीम ने जो तारीख अन्बिया पेश्टी है उसके भी खिलाफ आच की ऐसा मतर्जमा की तर्श कर्ण कर्ना जो खुद कुरान करीम की वधे मुईन आयात के खिलाफ हो यह नि मुहकमाँ के खिलाफ हो जरुम है सिर्फ ये बियान हुँ रहा है उनको तुफन ऐसी हालत में उनको तुफ़ाद हने ऐसी हालत में गयर्प हिए कि जब वो जालिम से तो ये जल्म हज़रत नू के रुखसत होने के बाद नी शुरू हुआ ये रुखसत होने के वक्त नी हुआ तो उसके शुरू ही से जालिम से और उनके जल्म के नतीजे में उनके तुफान में घर्क होने का फैसला हो चुका था तो फाकव्थ हमुत तुफहं वहुं जलमून ने दरसल अंता जमाना बताया है ऐसी हालת मैं उनको तुफहं नोड़ुक की उमर के दुरान उसके देखते में उसकी उमर के बाद नहीं तो यॉना वो देखता कैसे थे फस वो उस हालत में गर्क हुए जिस हालत में वो जल्म करने वाले थे अब रहा नु की उमर का मसला है खुराद करीम ने हज़रत नु की उमर साड़े नौस सौ साल बयान जुमाई है जबके किसी दूस्टे नभी की उमर तभी उमर से ज़्यादा बियान नहीं परमाई गई दरसल बाइबल की बहुत सी गलत बातें जो नहीं कहना चाहिए बाद बाइबल के इशकाल दूर की हैं नहीं पुरा तला की तरस से मानन और मुफूमन कुछ बातें बियान हुई होगी जिनको एहल बाइबल ने लफजन ले लिया और उसकी वज़े से तारीष बिगाड़ दी पुरान करीम ने हर चीज़ को नहीं उठाया एक को ले लिया यह थरत नू को और उनकी तफ्सील क्योंके बहुत सी जगा पुरान करीम में भी बियान हुई है और तारीफ में भी बित्बूर है इसके उससे उमर का मस्वा हमेशा के लिए खुल जाता है हज़त लू की उमर नौसवा पचास साल बियान हुई और साथ यह भी फरमाया और मिन श्रीयत ही इबराहिम और इबराहीम उसकी श्रीयत पर था और साथ इबराहीम की श्रीयत का भी बाद में जिकर मिलता है कि जब इबराहीम बड़ा हुआ है तो इबराहीम लिए स्वालातु असलाम को उनकी अपनी श्रीयत साथ ही देगा इन चीजों को जब एकठा पढ़ें और बाइबल की उमर की बातें इन के साथ एकठी करके पढ़ें तो बिल्कुल मस्टा साफ हो जाता है और लिए करीम को महावदा समझ आ जाता है और बाइबल में भी जो कुछ कहा गया होगा उसकी सही तश्रीफ जहां से मिल जाती है पहले मैंने इस मदमून को इकठर किया था, पहरी बात तो यह है कि हज़रत लूट यूमर जब आठ सो नवे साल की उस्त हज़र इबरहीं पर रहा है, यह कती सुबूत बाइबल में मौजून है, नौसो पचास मने में अभी साथ साल बाकिश है। और पुरान करीम के यह दावा कि मिन शिया थे ही इबरहीं सुफित दुरूस थाबित हो रहा है। अगर तुफ़ान नू हज़रत उमर की इस उमर के बाद आया हो तो अज़रत इबरहीम अलाहिस्ट असलातु असलाम और सब फुत मगर्क हो जाया है। लेकिन जैसे के मैं पहले बियान कर चुका हूँ, उससे वह मुराद नहीं है। शुफ़ान नू हज़रत नू की जिंदगी ही में आया। और बाइबल की रूसे हज़रत नू की उमर 600 साल थी आज 600 साल वालि qobल गलत है can ju क sözका हूजरत नू की जाकी उमर 90000 साल थी नहीं, अगर खुरत नू की उमर 600 साल बाइबल की तोर पर माना जाना नहीं जाए कि 300 साल के बाद सहलाब आ गया था तो इस लहाज से आपके बहुत से बच्चे जो किश्टी में सुवार नहीं हुए और जिनके उमरें बाद लंबी बियान की गई है वो सारे तुफान मगर खो जाएंगे इस लिए बाइबल खुद अपने जाहर इमानों को शुटा रही है जो बाइबल के हिसाब हैं उनकी दूर से मैं आपको सुलाता हूँ बाइबल में लिखा है नूप पांच सो बरस का था जब उससे सिम्, हाम और यास पहला गोए पांच सो साल तक वो अकेले बैठे पतर ही क्या कर रहे था और शादी को न की और किस बुड़िया ने उनका साथ दिया और अगर बुड़िया नहीं थी तो किस पिचारी कमारी से उनका साथ दिया इस दियान जाहरां गलत है क्योंकि इन्होंने लफ़ी माने दे लिए हैं उमर के इसलिए कुछ चक्क तमेंगी इनका आया सारी उमर को अंदाधन बांगा है कि वो इतना बड़ा होगा क्योंकि उनके तुफ़ान के बाद बादों की उमर का दिकर मिलता है इसलिए हज़र्द लू की उमर को जाती उमर मनाकर एहल बाइबल ने बहुत से घल्पियां की और बहुत से घल्पियां दाखल कर दी और एक साफ पाकिज़ा कलाम का समस्कर उड़ा दिया उसे खेर हकीकी और नमाकूल बना दिया पहली बात जो बाइबल की कुरान के मुखाल पर है अब देखें कुरान कितना साफ कलाम है कोई भी उसमें किती किसम का इस्तवा नहीं है बाइबल के बयान के मतावि नू पांच सो बरस का था जब उससे सिम, हाम और जाफ प्यादा हुए पीदाएश बाप पांच आयत सेंटिं ही और नू शेषो बरस का था जब पानी का तुफान जमीन पर आया अब देख ले आँब 600 बरस के थे जब तूफान आया है तो 500 बरस में शादी हुई थी अब सिम, हाम और याफ मुफिलिष वक्तों में बाद में पैदा हुए है उस सौ साल से छोटे थे बहुत से पहला बच्चा भी जेर में हो सकता है दूसरा भी और तीसरा भी तो ये सारे बच्चे थे उन में से साथ कौन चड़ा है किसकी का ये सवाल पर जाए और वो कौन सा था जो घरक हुआ है बाइबल किसको घरक कराज रहती है कुछ जनाब माहरी ने बाइबल बताए अगर नहीं तो देख लें कुरान करीम में उस बच्चे का नाम ने लिखा हुआ इसलिए कोई एक बेटा तो लाजमन वो खरक हुआ है और कोई बेटे सवार हुए है कि नहीं इससाभी कोई इल्म नहीं और क्राने करीम ने कहीं किसी बेटे के नाम नी लिया, वो हस्तिनू के साथ सवार हुआ कि जी है किसी कह लिए मैं किना जिकर का ? क्या जिकर है ? कौन साथ सवार हुआ हर का जिकर ह already ? अब आइस भीघर है मँआथ, नूँ की बीवी का जिक्र कि वो ठीक नहीं है हदरत लूट के साथ हदरत लूट की बीवी गलत होने का है न principati में कहां sabemos। कोई दिक्र को युकल है वॉर हमत था नू का निजात पाना मुम्किन नहीं है क्योंकि हज़रत लूट की बीजी को भी निजात नहीं इसलिए लाजमन सहलाब से पहले या वो मर चुकी थी या वो डूबी है मगर वो डूब थी तो बेटे के साथ चाहिए उनका भी दिखराता इसलिए बाइद नहीं कि सहलाब से पहले ही वो पौथ हो चुकी है आहला हूँ में लाजमन आपके कुछ बेटे जुरूर हैं जो साथ सवारवा हैं क्योंकि उस बीवी के बाद हज़रत लूट की दूसरी शादी का और दूसरी जुरियत से तयबा का कुछ दिकत ने मिलता आहला हूँ में लाजमन हामदान से कुछ आदमी होने चाहिए हम आहला हूँ के तर्जमा करते हैं वो सारे मुमिन जो आपके रुहानी अहल में दाफिल थे ये दुरूस्त है लेकिन अगर मनतगी तोर पर देखा जाए और आपकी बैस की जाए तो हज़र लू के कुछ बेटों का साथ सवार होना इस तभी अमर है तीन बेटों का दिकर है और जो डूबरा उसके मुतलिक खरमाया मिन आहली तो लाजमन आहल में बेटों का दिकर है इसलिए हज़रत नू के कुछ ऐसे बेटे जो बाप से ज़रा मितसर से और पाक बाद से वो लाजमन किष्टी में स्वार हैं समझे हैं बात अगली बात नू 600 बरस का था जब पानी के तुफान जिली तो हो गया और तुफान के बाद नू साड़े 300 बरस जीता रहा यहीं कुरान एक रीम के साड़े 900 साल की ताइब कर दिलाए ज़िए लेकिन तुफान के बाद वाली बात खलत है नू जीता रहा शरीयत के दबाद से मज़ें बारहाल जहां नू की नू साड़े 900 बेयान होई है इस पहले उसे बाईवल उसकी तस्दीव कर रही है के साड़े 900 का लख जो है अलब मिंसा वो इतलाख जरूर पाता है खार जाहरी मानों में हो खार रुहानी मानों में हो साड़े 9 बरस और नू की कुल उम्र साड़े 9 बरस की हुई तब उसमें वफात पाई तदाइश बाब 9 आयत 28 और 29 अब आगे जो बच्चों की उम्रें और उनका हिसाब है वो यू मनता है सिम कौन है इन बच्चे कौन थे सिम हाम और याफ्ट सिम सौ साल का था के अर्षक्षद हुआ सिम खुद सौ साल का हो गया तो उसका पहरा बेटा अर्षक्षद पतरी क्या क्लास हुआ इसका लेकर अर्षक्षद लेका हुआ है अर्षक्षद 35 साल का था अब शोटियों में शादियां शुरू हो गई में से बने वो 35 साल का था के सिला प्यदा हुआ सिला तीस साल का हुआ तो इबर प्यदा हुआ अब ये उम्रें शादी के उम्रें चोटी कुछ बाकूर आम उम्रें जे हैं वो दिखाई जे रहे हैं शुरूज 30 साल का था के नुहूर प्यदा हुआ नुहूर 29 साल का था इस्तारे प्यदा हुआ अब जम्र करें इनको भी कितने साल करें मुश्किले जम्र करना कि तुम सौ साल का था के अर्शक सर्ट प्यदा हुआ अधर्द लू कि तुफान के वक्त जो भी उम्र थी तुफान के वक्त तुम माजूद था किसी नुम्रे से कहला तिम है तिम मजूद था और उसके सौ साल बाद कितना बना साड़े साथ से साल 700 साल 700 साल कि मैं अभी अभी हज़र दूुर जिन्दा थे और फक्तत प्यादा हो जाए वो 35 साल का होता है 700 साल जोनोंगा फिर छिल्ह फड़ा होता है वो 30 साल का होता तो आगे एक और बच्छा हो जाए कितना बन गया IM 750 कि इबर 34 साल का था जो शाजी हो गया, कितना बना, जम्ह करी जाओ तुछी स्वाल का था, फल्ज 30 साल का था, राव 32 साल का था, तुरूज 30 साल का था, और नहूर 29 साल का था, शाल 920, ये सारे कब पैदा हुए हैं, बाइबल की रूğ से तुफान के बाद, सब्हुंचे हैं, बाइबल की रूवसे ये सारे तुफान के बाद पादा हुए हैं, किस्ती के किनाड़े लगने पर कहां पैदा हुए, इसके कुछ जिकर नहीं और नहूर 29 साल का था कि तारे पैदा हुआ किते हो गए हैं और तारे 70 साल का था कि अबराम पैदा हुआ हैं दसने आठसन नौसन नवे कि दसन नवे हैं एक जार नवे तो यह उस तारीश से आगे निकर गए हैं जो खुद वाइबल में बियान कि हुई है उस तारीश से आगे निकर जाते हैं हदर्ट इबराहीम लेश्वात असलाम की प्राइश जो है वो हदर्ट नौस के दसन नवे बरस होने पर हुई है समझे हैं आप लेकिन जहां जो हिसाब लिखा हुए है इसमें असर में सौ निकालना है पहला पहले सौ को गलत जम्हा किया है वो पहले से हो चुका था सौ साल का इसलिए अगर सौ को निकालने तो आठ सो नवे बना सौ निकालने उसमें से नौस सो नवे में से आठ सो नवे बनता है सौ निकालके दुबारा फिर नौस सो नवे कैसे बन गया एक जार नवे नहीं बना था है हां 900 नौस सोबीस बना थीक है 29 नौस सोबीस बना और सतर उसमें जम्हा करें 990 990 में से पहला 100 निकालना होगा आख सुमेवे इस हिसाब से हदरत इबरहीम अलिए ससलाथ उसलाम हदरत नूफ की उमर जब 890 की होती है तब पड़ा होते हैं और और कुरान की नियुकर बियान इसके मताखर की बिल्कुल जोस बहसता है कि श्रियत नूप पर हज़रत इबरहीम पैदा हुए जबके हज़रत नूप की उमर आट सुनवे बरसी बाद में आज साथ साल और रहे हैं और हज़रत इबरहीम ने आपकी की श्रियत से परविश्टाई फिर इबरहीम को वो सौफ मिले जिसका जिकर दिकर और इबरहीम और प्रॉप नूप की श्रियत परविश्टाई यह हिसाब हज़रत नूप की उमर का लाजमन अबरहीम अभर इस्रेत अवासलाँ के वक्त अगर नूप जिन्दा थे तो हज़रत नूप की उमर में सारा सिस्प और फजूर तुफान के बाद पैदा हुआ है, तुफान क्यों आया, उन जानमों पर तुफान क्यों आ गया, उनको मिटा दिया गया, जबकि अपनी ने असल जो बाद में पैदा होती है, बाइबल की में उसे, वो इबरहीम के जमाने तक कुल यह तन फिसको फुजूर में डूर चुकी और कुछ भी उनका बाद में रहाता है, साथ तरह चलता है कि इबरहीम लाद रुफसत हो चुकी हैं बहुत पहले, और जमाना जो अपना असर दिखाता है दुनिया पर, आपके उलाद जहां भी फैली है, वो दुबारा इस वाजी में भी आका बाद होगी है, और वहां उन के फैलने के साथ-साथ, रस्ता-रस्ता तोहीद बिठ्षी चली गई उनके मिटाने की वज़ायते, और शिर्क फैलते करा गया है, जब इबरहीम लाहिस्क्राम पैदा हुए हैं, तो सिर्फ इबरहीम थे जो शिरियत दूप के गाइं रहे हैं, और बाकिस सारे फिर जायते, उस्त अस्तर नौ जिसा रसुलत साम के जमाने में अरब दूप गिया था शिर्क में इबरहीम के उलाद, उसी तरह इबरहीम के जमाने में नौ के उलाद एक मज़र खोची बिठी, और हज़रत नौ से दुबारा फिर तोहीद का अलम बलंद हुआ और तोहीद के लिए जहा ख्लासा इस आयत करीमा का, या ख्लासा के माना है, कुछ तफ्चिर मगर मजमून का ये ख्लासा है, इसमें और भी बहुत की तफासी में जो फिरी में या तफ्चिर में बियान की जाताएं, मगर इस आयत को अब आप असी तरह जहन दिश्य नशीन कर लें, कहां गई वहा आ और दूरी आयत कहा गई जी वाइबी हो गई नहां से हाँ हाँ ये है इसमें ठीके वलकद अर्सलना नुहन इला कवमही कल्नबस फीहम अल्स सनते जो आपकी कौम आपकी के सुल्फ से पैदा हुई है और बाद में फैली है वो सारी हजड़त लू की कौम ही थी प्स उनके दरमयान जो अपनी उलाग थी आप नौसो पचास साल तक रहे हैं इसका मजवाद दे चुका हूँ तुफान ने पहले उनको लिया था उस हालत में कि जब लो जालने थी पन जैनाहो वास्वाबस सफीनते वजालना हा आयत लिलालमीन और हमने उसको और अस्वाबस सफीना को निजात बख्षिए वजालना हा आयत लिलालमीन और उसे तमाम जहानों के लिए एक निशान बनाया या हा की जमीर किस तर जा रही है इसमी जनाब मिलेश्या क्या आपका खहाल है हो वा अस्वाबस सफीना इन सब के मजमूरी तरह वो जबी जारी है जालना हा का की या अस्वाबस सफीना की तर जारी है मुमिन ताब बाहर लोगत है ये बताएंगे बजायर तो सफीना की तरफ लगती है अरबी कायद की दूस से क्या होना करेंगे क्यों इसका करीबी मर्जा जो है मौननस का ठीक है और कौम और लू बिला कर मौननस बनेंगे या नहीं हुम चाहिए वहाँ यह मैं पूछ रहा हुआ जी मेरे नजदीग भी अस्सफीना की तरफ ही जा रही था क्योंकि अगर उन लोगों को जिनका जिकर पहले वजुद्च के सफीना से निशान बनाए यहां निशान उनको कहा जाए तो हम चाहिए तरफ दूस्त नहीं इस से मैं ये मज़गू निकालता हूँ कि इस सफीने का निशान कहीं जिरूर होना चाहिए क्योंकि लिलालमीन फरमाया है मालूम होता है ये सफीना अपनी जात में कहीं ऐसी जगा माजूद है कि जब दर्यापत हो तो सारे जहानों के लिए एक निशान बन जाए ये माणी वे से एक माणा है एक दूसरा माणा ये है कि वो सफीना जो कभी था खार जाहरन माजूद हो ये ना हो उस सफीने में ये सारा कारोबार दिखाया कि कुल जहान उससे पढ़ा हुए कुल आलम की लोग उस सफीने से निखिए लेकिन इलारमीन का ये मद्गून एक सरुसे काबल इसरास परी कहना चाहिए नगर इसकार जरूर पढ़ा करता है क्यूंकि हदरत नू का जो तुफ़ान है वो अमलन सब दुनिया में नहीं खेला और हदरत नू के तुफ़ान में सारे जहानों को गर्क नहीं किया हदरत नू के तुफ़ान के बाद या उसके पहले हदरत नू की नसर से सारी दुनिया आबाद में ही इसलिए इन मानों में ये निशान नहीं कहला सकता कि सब दुनिया गोया हदरत नू के तुफ़ान के बाद नू की नसर से निकलिए और सब दुनिया हदरत नू के दुफ़ान में घरक हो भी एक यह माना हो सकता है कि हदरत नू को अल्ला ताला बाद में आने वाले जहानों में ऐसा मुम्तास दर्जा दे कि आएंदा जो दुनिया जर्याद होने वाली हैं वो भी नू की तरफ मन्सूर हैं और लू की तश्टी पर इन मानों में एमान लाएं कि उस तश्टी ने वाकित वाकितान मुमिनों को बिचा लिए यह तश्टी अगर की जाए तो यह बैन ही माजूदा हरात पर इतलाग पासी इस तुरत में सफीना को उसी तरह जाहरी तौर पर माजूद होना जरूर नहीं हो इस तश्टी की दूर से तमाम आरमीं जिसमें अमरीका की दुनिया भी शामिज है हदरत नू की तश्टी पर इमान लाएं को और गोया वो तश्टी उनके लिए एक निशान बनेगी जाहरी तोट पर वो अलाके घरक होए हो या ना होए हो हदरत नू की तश्टी का मुज़ तस्रीम करने में कुल आलम शामिल हो गए है यह माने जहां तक कश्टी के खुद मौजूद होकर आलमीन के लिए बाद में निशान बनने का तालुक है मैं समझता हूँ कि गालिबन यह मौज़ भी है और इस विए से हमने कुछ तहकी की थी मगर जो तहकी कराटी से होके आई वो तहकी खुद बहुत से मौज़ात में जिस्जूर रखत अई काबले तहकी थी और बहुत से गलतियों थी जो हमने यहां मुक्तिज स्वाली के मुतालिय से बादू की और यह मौज़ा मैंने बासिच साथ के स्कूज किया हुआ है कि उसके काफी काम कर रहा है वो इंशालला जब आपस में गुफ तश्रीच के जरीए और खतो किदावद के जरीए जिसे सीधा मसाइल है वो उनको एक जुफ़े को संधा देंगे और समझ देंगे फिर इंशालला अमीद है कि हम वो दिखने वाले मौनीज साहब को यहां बलाएंगे फिर बासित साहब और वो जुनों मिन कर इस पर काम करेंगे एक अच्छा नजबिया उबर रहा है जिससे एक उमकान सा उखतादा होता है कि गालिबन वो किश्ची भी मौपीज होगी समझे हैं यह सारा किस्था था आयस से तल्व उसमाला और हमने उस किश्ची को तमाम जहानों के लिए एक निशान बना दिया वा इबराहीमा इस काल ले कौमही इस काल ले कौमही बदू अइबदुल्लह वात्तकूदू जालेकुम खैरुल्लकुम कुन था लमून वा इबराहीम यह मनसूप तो है पहले भी बारहा इस पिसम का मजमून गूरू कि पहर मुंसूर चीज बात रहा सवज्जों के लिए या गेर मामूली शान बियान करने के लिए परमितरीन बियान करता है अरबी इस तरीक उजाज करा देती है इसको यह भी कह सकते हैं निशान का मुफूल बही मगर ने मजीक निशान का मुफूल बही नहीं हो सब्का बलके वो एक कानीज का सिरह है अरसलना पर इस अरसलना पर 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 अरसलना तो हरज में इस तसल्स्व में दो बहराली एक माकूल परिये है लेकिन बहुत सरी जूसी सुर्टों में भहरास अतफनी किया जा सकता है इसलिए दोनु सुर्टों में इसका तर्जव हो सकता है और अबरहीम जिसको हमने बहजा अरसलना अबरहीम इस खाला ले कौम ही जब उसने अपनी कौम से कहा अबुदुल्लावत्यकूर्टों फिर इस खाला ले कौम ही में क्या क्या ग्रेमेटिक पर जिमा होगा इसका जवाब ही आएगा अरसलना नुहन के बाद अरसलना अबरहीम अगर हम लगाएं तो अरसलना का में नुह के मतलिक से तफ़्ीर माजूद है इस खाल्वे सफीहम अलफसादें इल्ला खम्सीना अमा अबरहीम को अगर इस खाल्वेम अरसलना के अथ में तो ये बनेगा अबरहीम को भी हमने भेजा जब उसने कहा ले कौम उदुल्ला बत्तुकून एह मेरी कौम अल्ला को ये इवारत करो उसका तक्वा अख्यार को इसको मशूद के उख्याइ एक शला हताया जा सकता है के आगरहीम को इस हालत में भेजा इस morning को भी इस हालत में भेजा कि उस्सने अपनी कौम से कहा कि अब आल्ला की रादी से क्रोओ और उस Państwo प्रक्वा झार करो जालिकुम खेरुल्लकुम इनकुन तुम तालमून यदिनन ये बात तुम्हारे लिए बहतर है काश कि तुम जानते इनकुन तुम तालमून अगर तुम जानते तो ये बात बहतर होती ये तर्जिमा भी हो सकता है इनकुन तुम तालमून का एक माना है कास रहसा होता कि पिर्जान के दूसरा है जालेकुम खैरुलकुम इनकुं कुम तालना ये बात फैदे की चुम्हारे लिए तब होती अगर तुम ये स्क्राइल मोगता इननमा ताबदून मिं दूनिल्लह आफ़ाना यकिनन तुम अल्ला के स्वा जो इबादत करते हो और फानन ये बुत हैं घरे हुए यह तुम ऐसे ख्याली खुदा हैं जो तुमने बना रखने हैं और तुम जूट गरते हो जूट गरना इन मानों में भी के बुत घरे जाते हैं और जिन को तुम खुदा के तौर घर्टे हो गोया के इफ्द घर घर्टा है दूसरा ये बात इफ्द है कि वो बुत नुवाइंजी करते हैं बार फुदाओं की और उन में कोई ताक्त है नेकी और बज़िकी इन दोनों पहलों से इफ्ट की है जो तुम दोने से तराशते हो इननल्जीन अताबदून मिन दूनिल्लाह यदिनन वो लोग जिनकी तुम अल्ला के स्वा अबादत करते हो ला यमलिकून लकुम रिजखन तुम्हारे लिए कोई भी रिजख को पैदा नहीं कर सकते किसी रिजख पर मुका इख्याब नहीं जाए पस अल्लाही से रिजख चाहो उसी की अबाद करो उसी का शुक्रजा करो इलहे तुर्जाओन उसी की तरस तुम लोटाए जाओगे या रिजख का मदुमून एक जलीज की तौट पर है मैं जसेत की तौट परूएगे क्यूंके वो सारे जो इन बुचों का इंकार करते हैं उनके लिए इसक्पगा होता ह्या जिनको इनका व्याम इक गुमान दिनी उनके लिए इसक्पगदा होता है तो जहरिया हैं उनके लिए इस तागा होता है तो रिज्ग के पैदा करने से बुत्मों का कुछ तर्भ में इस दलील को तो लाजमने इनको मानने पड़ेगा और सारी दुनिया में रिज्ग का निजान एक है बेन ही एक इक खिस्म के गवानिन के ताबे है और उसमें कोई एकुलाफ में इस से वहधानियत थावित होती है यह थावित होता है कि उस रिज्ग को पानिक्तादा करने वारा एक है जब एक है तो उसी की वाज करो और उसी से मजीद रिज्क चाहो अगर चाहते हो और उसी का शुक्र जा करो इलेह तुल्यावून जब एक ही है तो लोटाए भी उसी तरह जाओगे इनकि जिज्क रिज्क की पेदाईश जिन्दगी से दालुक रखती है और रिज्क जिन्दा करने का जिन्दा रखने का निजाम जिसने बनाया है हर चीज मरकर वापस उसी की तरह हम लोटते हुए देख रहे हैं कायनात में जितना भी रिज्क का निजाम है जब यह मिट्री में मिल जाता है तो फिर इसी के से दोबारा कुछ और उस्ता है मगर वापस वरूर लोटता है तो इन्सान की रूहें भी इसी तरह राजबन वापस लोटेंगी और उस उसके तुमरा हिसाब किताब होगा वें तुकजबू फगद कजबा उममू मन कबलेकूं अगर तुम जुटा दो फगद कजबा उममू मन कबलेकूं तो इससे पहले बहुत की उमतों ने तुम से पहले बहुत की उमतों ने जुटा दिया था और रसूल पर सुआए खुले खुले पहुंचाने के और कुछ की खरुद में और ये जो आयात हैं ये इतना खुला खुला मुद्मून को थाबित कर रही है और दलाइल अपने जात में रखती हैं इससे ज़्यादा बेसे खुबीन लफ़ों में कोई नभी भी खुबीन नौप इन्सान को आगानी करते कर साथ मा अलर्रसूल इल्याल्लाव मुद्मून में हज़र रसूल करीम सुल्यादा का जिम्मदारी को अदा कर देना साथ की शामिल है और इसका इस बात हो रहा है अब लम युरौ कैफा युब्दि उल्ल्हुल्क तुम्म यूदो इन्न जालिका अलल्लाह युसीद ये जो खल्क की पिदाइश और उसका दुबारा प्यदा करना जो ही मुद्मून जो मैं तर बियान कर चुब इन आयात में यही बियान हो रहा है अब लम युरौ क्या उन्ने देखा नहीं कैफा युब्दि उल्लहुल्क तुम्म यूदो हो फिर उसको दुहाता है खल्क का अगाज उन लोगोंने कैसे देखा होगा तो रसुल्ल्स सालम के जमाने में वजूद कर तो शुरुत मुंकिन है और खास्तर कुफार अब लम युरौ क्या उन्ने देखा नहीं कैफा युब्दि उल्लहुल्क तुम्म किस देखा अगाज करता है पहरी दफा उसके पहला करता है इस मद्मून पर अभी बनिन और इन्सान ने गौर नहीं किया था इसलिए अमलन ये मुद्मून हल तलब था जिसे बाद मितादा होना था जिस्की पो लोग देखते थे वो बदा नहीं बल्के खलक है क्योंकि जो लोग भी देखते थे वो जानवत से जानवत कर पैदा होना और वीजों से हरावल कर निकलना है और बड हल्व कर मुशादा नहीं किया तो बड खल्व का मिजमून बहुत बाद में तो बड تलब हुआ और अब इस जमाने में साहिस्दानों ने बदे खल्ग को मुझमून उखाया है और उसको समझे नहीं हैं मगर देखने लग गए पर इसके इसे अवलम यौरॉ का मतलब यह नहीं है कि उन्हों ने वाकितन बदे खल्ग का मुझमून या पैदाईश के काईनात के मुझमून को समझ लिया है वो बदे खल्ग के मुझमून में कम से कम इतना शौूर हस्द कर चुके हैं वो समझते हैं कि एक मिजमून है जो आहमियत का हमिल है और इस तरह हमें गोर करने चाहिए दूसरे लफ़ खल्क में सिर्फ जिन्दगी और निबतात की पेदाइश किसे नजर में मुराज़ी नहीं है बद खल्क जुब्द अल्लहु खल्का इसमें पंजाबी खल्क नहीं है बड़ी मखलुक बड़ी खल्क अधायी थी खल्क से मराज काइनात की खल्क है तारी काइनात का पैदा होना उसको कैसे देख सकती है जो जमाने में लोग तो अवलम यरौ का मजमून एक मुस्तक्बिल की पिशगोई है जिसमें बद खल्क के मजमून को अहमियत हासल होना थ कि यह कैसे पैदा होई उस पर जब गोर किया गया उन्हीं में से ऐसे साइंचदान हैं जो खती तोर पर इस नतीजे पर पहुंच चुके हैं यह बड़ खल्क सवाए खालिक के जो बदी है पैदा होई नहीं सकते और उसका साइंटिफिक स्थबूत को देते हैं और उन्हीं में से वो जहरिया भी हैं जो इसे रूटीन में चुप करके कबूल कर लेते हैं जब तहकी करते हैं तो मसला समय नहीं आता कि बगएर खुदा के कैसे पैदा हो सकती है उमीद रखते हैं कि मुस्तक्बिन में शायद समझ आ जा जाए लेकिन बदा खल्क का जो मजमून इस त जिस हालत तक भी साइसदान पहुंचे हों या पहुंचे हों या आइंदा पहुंचना हो बदा खल्क हमेशा अल्ला की तरफ उंगी उठाएगी तुम्मा योई रहू फिर उसकी तक्रार भी फिरमाता है ये निजाम काइनात में हावी है कि जो चीज खल्क हुई है पहली ज पहाएनात के हाथों में लिपेशने का जिकर फरमाता है वहां नुरीदो का वादा जिसाथ फरमाता है अव्वला मरत इन हमने इस तरह पैदा किया था और हम इसको वादा है हक पर न लेना हम पर हक है फर्द है कि हम दोबारा इसको दोरा हैंगे तो ये आयत सिर्फ सरस्थी तर पर पढ़ने के काबिल नहीं लायक नहीं है इसमें सारा वही मदमून है जो नुख की जात से भी तालुग रखता था लेकिन फैलता फैलता है तारी काईनात पर नहीं पहुझता है आजमीन तक जा पहुंचता है कष्टी ने एक बात का जाकी और वह आगे चल पड़ी और ये मदमून निकला कि खुदा ताला ने जनीन की काईनात की जो बदा फरमाई है ये दोराई जाने वाली बात है और इसको तुम दुनिया में इस्ता मेशादा कर लेते हो कि जो नबतात हैं जो इनसानी जिन्दगी है वो दोराई जा रही है पहले कैसे पैदा हुई ती हिस्ता तुम पता happening यही हाल कायनात का है इसकremos पहला पैदा होना तुम्हारी समद से बाला हुखा लेकिन ये तुम जानते हो इंक इस कायनात का बार बार पैदा होना एक लाजमा है अगर यह नहूँ आँग आज हम इसहालत में बेट हम हो इन summarize सकते हैं अगर उन सकते हैं कि अवलम्युरौ कैफा युब्दे उल्लाहुलुखा। फुम्वा यॉइदौ। इन्ना दालिक अलाल्लाह यसीद। अल्लाह के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं। पहले बार प्यादा करना भी उसकी भी मुश्किल नहीं। और बार बार उस तक्रीक को धुराना भी उसकी मुश्किल नहीं। अब देखने ये मजमून जो मैं बयान कर रहे था इस पर ये आयद कैसे सौद कर रही है। कुल सीरू फिल अर्दे फंदूू कैफा बदाल खलका। अब अर्बों की शैर उनको क्या समझा सकती है। इसका बदाल खलक होई है। अब जितने भी बदाल खलक के उपर इनकी द्रियास्ते हैं वो जमीन की सैर के नतीजे में कर जानाता है। अफरीका से अफरीका, अफरीका से अस्रेलिया जहां भी इन माहरीन में सफर किये हैं और पैर के नतीजे में गहरा मतालिया किया है वहीं से बदे खल्ग का मज़मुन इनको समझाना शुरू हुआ और उसके नतीजे में फिर सारा इनका मादल है उन फिर्माता है कि तुम देख लो फीरू फीरू फिरा देख लो फन्हुरू फिर देखो कैफा बदाल खल्का तुम ल्लाह यून्शियो नशात अलाखरा ये आयत लाजमन नए जमाने से बनाशी है तो लाने जमाने में कौन अरब दनिया में फिर के कि कह सकता था कि अब बद खल्क की समझाना गया और अब निशात आखरा कसम मुझमून समझा जागा जूरू होगी सुआल ही नहीं पैदा होता है जो अरब की दुनिया थी यह साल में वो नजारिज देश करे थी वो ही दुनिया साही दुनिया थी इसलिए यह आयत लाजमन मुस्तक्विल के एक विजगोई है कि इन्सान को बिलाखिर इस मुझमून की शनासाई बख्षी जाएगी यॉजब मैं यशाओ यरहम मैं यशाओ वा इलह तुकलबून वो जिसको चाहेगा और अजाब देगा विज़ रहम मैं यशाओ और जिस पर चाहेगा रहम फरमाएगा वा इलह तुकलबून और तुम उसी की तरफ लोटाए जाओगे तुकलब का मजूर यहां आया है जो यर जाओन से अलग है तुम मौमिन साथ तुकलब का क्या मतलब है पहली हालत की तरफ लोट जाना तुम पहली हालत की तरफ पल्टाए जाओगे जिस हालत में तुम खुदा की तरफ लोटोगे और जो मखलूट का पैदा होना है वो महज इजन से है इजन ही की नाव रूबी है इजन ही है जो कि खिसी हश्ची तर ठेक Low टेख बड़िए उसकी आप टेशान नी सकते जिस हालत में तुम के तुदा में फूटे हो उसी हालत की तरफ सुम दोबारा लोटा दिये जाओगे पल्टा दिये जाओगे जहां सारी काइनात का पलटना मुझमून मुराद है सिर्फ स्वाल जवाब के लिए पलटना किसे नगर नहीं है पहली हालत की तरफ सबने वापस लोटना है लेकिन उस हालत में बाद ऐसी भी होंगे जिन को अजाब दिया जाएगा तो चैसे भी होंगे जिन परहम किया जाएगा वा मा अन्तुम बे मुजिदिमत लर्दे वरा फिस्वा जहां तक तुम्हारी दात का तालुग है तुम जमीन में मुजिद नहीं हो सकते मुजिद कहते हैं किसी चीज को मुसल्द होकर उसे चोटा दिखा देना बेहक्यत कर देना उसके अपनी जाद में कोई ताकत में रहे तो मुजिदा इसी लिए हो इस्वारी होते है उस्वारी जाद के तुम दुनिया के हालात पर मुजिद नहीं बन सकते वला फिस्वा और ना आस्मान के हालात पर तुम मुजिद बन सकते हो मालकुम मिन दूनि ल्लह मिन वली वला मिसीर तुम्हारे लिए अल्लह के स्वा कोई वली यानि कोई तुम्हारा दोस और कोई मुजद गार नहीं जाए वला कि स्वा में क्या माने है तुम्हारा नहीं कोई इन्सान भी अस्मान को आजिस करने का खाब भी नि देश सकता था अस्मान के आजिस करने का कोई तबुर भी तरह नहीं होता था अब हुए है और अभी अस्मान की हरकतों को ये तब्रत नहीं आजिए झाए उसको समझ रहे हैं , और दूसरे अस्मान की तरफ जाकर कोई इसी तब्रत नहीं कर सकते जो निजाम रेका है । मेरे Μजीक यही दावा है, क्योंकि इस से पहले । सिरू फिर अल्द की दावद दी गई थी। हुमीन औ अस्मान की ख्लक के गौर करने की दावद दी गई थी। हमता है तुम गोर तो कर लो निगर तुम अगोर एक बात बतां डेगा, कि तुम ना खालिक हो ना खालिक की मुखरूफ में दख्रनदा भी कर सकते हो तुम उसे आजिज नहीं कर सकते हो यहां सिर्फ एक स्वाल उखता है कि यह जो नई मुखरूफ जिनेटिस के तौर पर बनाई जा रही है यह गोया के नाउद बिल्ला जिमीन में आजिज करने का मुखरूफ है ति लहकीकत यह आजिज करने का मुखरूफ नहीं है यह खुदा काला की तखलीक के गलत इस्तेमाल का मुखरूफ है जिसके नतीरे में इन्सान आजिज आएगा जब वो कोशिश करेगा जिस सिस्थे में कामियाब होगा खुज आजिज आजाएगा और ये खत्रा है कि वो मख्रूब इंसान पर गालब आके उसे अपना गुलाम बना जाएगा इसे जहां मोजजीन का जो कुली तोर पर मिजमून है उसे तरह साज़ का रहा है हर्द इंसान मख्रूब में फिरकर उसे अजिज नहीं कर सकता और ये खत्रा है इल्ला अन्कालु उक्तलु हो और हर्यकु हो खन्जाहु ल्लाहु मिलनार। इन्न फी जालिक लायाति ले कौम युमिनून। वल्लजीन कफरु वे आयात ल्लाहु है। वो लोग जिनने अल्ल्द अल्ला के निशानात का इंकार कर दिया है। वा लिखाएही और उससे मुलाकात का जहां लोटेंगी तो हर चीज अपने अव्व असलियत की तरु जाएगी। तो कानात मिटाई जाएगी तो यह फिर अदम हो जाएगी। मगर जो जीशुओर हैं इन्हें में से जिंदगी भी पूटेंगी। इन में से भी बाशुओर वजूद फूटेंगे। वो उदर नहीं लोटेंगे। बालकि और मानों में खुदा की तरफ लोटेंगे। जो इसका इंकार कए कि हमारी मौलकात मने वालिये खालिकी। उलाएक यईसुमे रहमती। यही वो लोग है, ल्लाँ फिरमाता है, कि मेरी रहमती वो मायूस हो गए। यह बहुत ही अहम और जहरा मज़मून है। जो लिखाय बारी ताला से मायूस होते हैं। वो दुनिया में ऐसा फ़साद खलाते हैं कि उसके नतीजे में दुनिया अल्ला की रहमत कम ज़नी रहती है और उनके इस माणे इस वड़ाइब के और ओर माणे के अलावा ये माणे बीसमेदाते हैं जिनों ने भी लिखास से निकार किया है वो अजाद हो याते हैं और अजाद होकर अपनी ताक्तों को जोनी नो इन्सान के खिलाफ खुद अपनी कौमों के खिलाफ इस तरह समाल करते हैं कि गोया वो अल्ला की रहमत से मयूस वजात अला अब इस उनके जेरे अतार आघी है कभी भी रहमत का इन पर रहमत माझन ने फरimento कर खिलाए को यह है उनका रहमत से मयूस की तर्शबूर दूसरे रहमत मयूस होते हैं तो अपने अमाल की शिक्र नहीं करते रही जब लिखास से अमायूस हो गयए तो अमाल की शिक्र जाती है यही वो लोग हैं जिन से दर्दिना का जाब है इबरहीम को उसी कौम ने इन सब बातों का कोई जवाब ने जिया मगर वो जवाब जो हमेशा से खुदा और रसूल की जिसके जेते हैं इसको गतल कर दो इसको आग में जरा दो जाह लोग में नार अल्हा ने उसे आग से ज़ाद बख्शी इनन फी जालिक अला आयात लिया कौम ने इन इन इसमें इमान लाने वालों के लिए बहुत जिक्तानाए खिए बख्शित जो अधियर से ने जिक्तानाए